नमस्कार, मैं पीसी जोशी न्यूरोथेरेपिस्ट और कायरोप्रैक्टर, और इस समय मेरे पास बैठे हैं।
मेरा नाम ध्रुव पंत है और मैं यहाँ पर अपनी calf में दर्द और डाइजेशन से रिलेटेड समस्या लेकर आया था और अभी मैं यहाँ पर करीबन 28 दिन का ट्रीटमेंट ले चुका हूँ और मेरे डाइजेशन में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट है, 80 परसेंट तक का इम्प्रूवमेंट दिख रहा है। गैस बननी लगभग बंद हो गई है और बॉडी पेन बहुत कम हो गया है।
आ, जैसा कि इन्होंने अपना नाम बताया, ये आ, इनका खुद का बिज़नेस है और समय निकाल के बड़ी मुश्किल से नौ बजे के आसपास आते हैं। हमारा ट्रीटमेंट भी नौ बजे से ही शुरू होता है, तो ये उस समय से आते हैं। और ये शुरुआत में मेरे पास सिर्फ calf मसल पेन के लिए आए थे और जैसा मैं देख पाया था उस समय इनको यूडीएफ की समस्या थी, ये यानी कि हम जिसे कह सकते हैं अनडाइजेस्टेड फूड इन स्टूल, यानी कि आप जो खा रहे हैं वो उसी फॉर्म में आ रहा है लगभग लगभग, या आपका जो टॉयलेट है वो बिखरा हुआ आ रहा है, क्लियर नहीं है, यानी कि शेप में नहीं बन रहा है, यानी कि जैसा बनना चाहिए वैसा नहीं बनता। तो ये सबसे बड़ी समस्या होती है और इसी के कारण अनेक बीमारियां जन्म लेती हैं। सिर्फ नाम आप उनके अलग-अलग हो सकते हैं। दूसरा, इनकी बॉडी में एसिड ज़्यादा बनती थी। आए तो सिर्फ ये थे सिर्फ calf मसल पेन के लिए। जब हमने चेक किया तो इनको यूडीएफ की समस्या थी और पेट ठीक नहीं था, गैस बनती थी, थोड़ा सा इनको Sinus की भी दिक्कत थी। अभी कैसा है?
Sinus में भी इम्प्रूवमेंट है और इस बीच में चलना फिरना मैंने कम किया, एक्सरसाइज कम की है, लेकिन मेरा वज़न भी दो से तीन किलो कम आ गया है।
28 दिन के ट्रीटमेंट से इनका वज़न 2 से 3 किलो नीचे आ गया है। थोड़ा सर्वाइकल की भी समस्या है, वो अभी इनिशियल स्टेज में है, बहुत ख़राब वाली स्टेज नहीं है, तो वो तो हम बाद में देख लेंगे। लेकिन जो इनको अभी इम्प्रूवमेंट आया है, जैसे कि आपने सुना कि 80% ये खुद से समझ रहे हैं। हालांकि अगर हम अपने हिसाब से चले तो हम इनको 70% तक मानते हैं, पूरा क्लियर नहीं मानते, क्योंकि अभी भी हम ये मान के चल रहे हैं कि 30% कहीं ना कहीं है अभी भी। तो ऐसे लोग जो हल्द्वानी में रहते हैं वो न्यूरोथेरेपी ट्रीटमेंट ले सकते हैं। आप न्यूरोथेरेपी ट्रीटमेंट के बारे में क्या समझ पाए हैं और क्या आपको इससे बेनिफिट लगा है?
अ, मुझे ये लगता है कि ये अगर आप समय दे सकते हैं तो बिना दवाइयों के आप यहाँ पे ठीक हो रहे हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और रिज़ल्ट धीरे धीरे ज़रूर नज़र आते हैं। तो अगर आप थोड़ा बहुत धैर्य रखते हैं, पेशेंस रखते हैं, तो आप हफ्ते दस दिन के अंदर आप महसूस करेंगे कि शरीर में बहुत सारे परिवर्तन आपके आ रहे हैं और बॉडी धीरे धीरे हील हो रही है।
बॉडी ज़रूर धीरे धीरे हील होगी, समय ज़रूर लगेगा। अगर आपके पास समय है तो समय लेकर ही आए, ऐसा ना सोचे कि यहाँ कोई जादू या चमत्कार या झाड़ू टोना टोटका ऐसा कुछ होता है। कई लोग इस वहम में आते हैं कि यहाँ पर झाड़ू जादू टोना या ऐसे कुछ झाड़ फूक कर लेंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है। ये अपने आप में साइंटिफिक मेथड है, यानी कि जो मेडिकल हिस्ट्री है उसी के अकॉर्डिंग हम चलते हैं और मेडिकल हिस्ट्री के अकॉर्डिंग ही हमारा ट्रीटमेंट भी चलता है। बस बिना दवाइयों के, बिना साइड इफ़ेक्ट के ये चीज़ें होती हैं और इसमें आपको किसी भी प्रकार की पेन किलर लेने की ज़रूरत नहीं है। आप देखते होंगे कि आपको एसिडिटी है तो आपको उसमें गैस की भी गोली दी जाती है, अन्य दवाइयाँ दी जाती हैं, जिससे कुछ समय के लिए तो वो चीज़ें हल हो जाती हैं। जब पेट में ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाता है आपको एंटीबैक्टीरियल दे दिया जाता है, तो उससे भी आपके पेट में और समस्याएं पैदा होती हैं। धीरे धीरे करके चीज़ें बढ़ती हैं और एक टाइम के बाद में बिल्कुल विकराल रूप ले लेती हैं, फिर आप अंतिम स्टेज में आ जाते हो। फिर उसके बाद आप ये सोचते हो कि अब कैसे राहत मिले। तो ये भी करीब करीब बीस साल से परेशान थे,
हाँ, मैं काफ़ी टाइम से परेशान था और एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ आने के बाद मेरा ब्लड प्रेशर की टैबलेट भी बंद हो गई है पिछले पंद्रह दिनों से। ब्लड प्रेशर भी नॉर्मल आ गया है।
क्योंकि हम केवल सिस्टम पे काम कर रहे हैं। हमने केवल सिस्टम पे काम किया और सिस्टम कहाँ पे काम किया तो इनका बी पी भी अपनी जगह आ गया है। पहले बी पी हाइपर हो जाया करता था, इनको नींद भी नहीं आती थी और कुछ समय से इनको काफ़ी राहत है। तो ऐसे लोग जो हल्द्वानी में रहते हैं वो न्यूरोथेरेपी का ट्रीटमेंट ले सकते हैं, बशर्ते वो अपने पास समय ज़रूर लेके आएँ। ऐसा ना सोचें कि एक दो दिन या पाँच सात दिन में वो चीज़ ठीक हो जाएगी। ये ध्यान रखना, बीमारी जितनी पुरानी होगी समय भी उतना लंबा लगेगा। हाँ, ठीक ज़रूर होगा लेकिन समय ज़रूर लंबा लगेगा। इसके लिए आपको धैर्य की ज़रूरत है। ऐसा ना सोचें कि बिल्कुल फट से एकदम ठीक हो जाएगा। आपको चार्जेस कैसे लगे हमारे?
नहीं, बहुत रीज़नेबल चार्जेस हैं और हल्द्वानी में सुविधा उपलब्ध है, इसलिए मैं ये मानता हूँ अगर मुझे इसी काम के लिए दिल्ली जाना पड़ता तो हज़ारों रुपए मेरे वहाँ पे जाके खर्च हो गए होते और बड़ा मेरे लिए असंभव होता, क्योंकि मैं बिज़नेस करता हूँ तो पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन बाहर रहना हल्द्वानी के लिए वो भी संभव नहीं होता और ख़र्चे यहाँ के हिसाब से कम से कम दस गुने ज़्यादा वहाँ पे आते हैं मेरे।
तो आपने ये समझ लिया कि ये सुविधा अभी हल्द्वानी में उपलब्ध है। अगर आप बाहर जाएंगे तो क्या खर्चे बैठेंगे वो मुझे पता है, वो इनको भी पता है, क्योंकि <laughs> वो खुद अपने आप में एक रिसर्च वाले हैं, तो वो उन चीज़ों के ऊपर रिसर्च करके ही आगे बढ़ते हैं, ऐसे आंख बंद करके आगे नहीं बढ़ते। तो ऐसे लोग जो हल्द्वानी में रहते हैं वो यहाँ आकर के, जो कि हमारा सेंटर है गुरु पड़ाव में हमारे स्थित है, तो यहाँ पे आकर के अपना स्वास्थ्य लाभ ले सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।